हेलो दोस्तों, Polytechnic Learning77 classes में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। दोस्तों आज की इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको computer science and engineering का जो सेकंड सेमेस्टर का जो syllabus है दोस्तों वो बताऊंगा। आप सभी को पता होगा कि आपके जो फर्स्ट सेमेस्टर के एग्जाम्स अभी नहीं हुए, लेकिन सेकंड सेमेस्टर की क्लासेस को 22 जनवरी से स्टार्ट कर करने के लिए आदेश दे दिया गया। दोस्तों वैसे भी और तो इस वजह से आपको सबसे पहले syllabus जानना इंपॉर्टेंट होता है। तो इस वीडियो के माध्यम से दोस्तों मैं आपको जो आपका सेकंड सेमेस्टर में कौन-कौन से सब्जेक्ट होते हैं, सब्जेक्ट होने के साथ साथ किन सब्जेक्टों का प्रैक्टिकल एंड थ्योरी एग्जाम्स होता है, उनमें नंबरों का वितरण किस प्रकार से होता है, ठीक है। और उसके साथ साथ अगर आप गवर्नमेंट जॉब या फिर आगे करके प्राइवेट सेक्टर में किसी भी सेक्टर में जाना चाहते हैं तो आपको कौन-कौन से आपके इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट हैं जिन पे सबसे ज़्यादा आपको फोकस करने की ज़रूरत है, तो वो सारी चीज़ें इस वीडियो के माध्यम से दोस्तों मैं आपको बताऊंगा। सो दोस्तों आप वीडियो को प्लीज़ आप पूरा और अच्छे तरीके से देखें। तो सबसे पहले जैसे कि आप देख रहे हैं कि यहाँ पर मैंने सेकेंड सेमेस्टर के वो सारे सब्जेक्ट लिख रखे हैं। तो पहला आप देख सकते हैं, पहला आपका अप्लाइड मैथमेटिक्स सेकंड होता है, फिर होता है आपका अप्लाइड फिजिक्स सेकंड, फिर आपका होता है basic electrical and electronics engineering, फिर होता है multimedia animation, concept of programming using C, office automation tool. तो ये आपके टोटल आप देख सकते हैं कि दोस्तों सेकंड सेमेस्टर में computer science and engineering में आपके टोटल छः सब्जेक्ट होते हैं, ठीक है। अब इन पे नंबरों का वितरण किस प्रकार से होता है, किसका प्रैक्टिकल एंड थ्योरी एग्जाम्स होता है, कितने देर का होता है, कितने नंबरों का होता है, सब कुछ इसी वीडियो में बताऊंगा। तो सबसे पहले देख लीजिए ये आपका है टोटल नंबरों का वितरण किस प्रकार से होता है। एक एक को करके मैं समझाऊंगा किस प्रकार से आपके नंबर आपको मिलते हैं या फिर बनते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले देख लीजिए यहाँ पर जो एक्सटर्नल और इंटरनल असेसमेंट का मतलब क्या होता है दोस्तों वो समझ लीजिए पहले तो, ठीक है, ताकि आपको सारी चीज़ें समझ में आए अच्छे से। तो इंटरनल असेसमेंट और एक होता है एक्सटर्नल असेसमेंट। तो इंटरनल असेसमेंट और एक्सटर्नल असेसमेंट का मतलब क्या होता है, तो इंटरनल असेसमेंट का मतलब होता है कि जो आपका सब्जेक्ट टीचर जो आपको पढ़ाता है, ठीक है, उसी के नंबर या फिर जो अभी क्लास में कोई असाइनमेंट देता है, जो भी देता है आपको फाइल्स वगैरह लिखने के, तो वो उसके नंबर होते हैं। एक्सटर्नल असेसमेंट का मतलब होता है कि दोस्तों उसके उसमें अगर है तो उसमें दोस्तों आपका रिटर्न या थ्योरी एग्जाम्स जैसा भी ऑब्जेक्टिव हो, थ्योरी रिटर्न हो, आपका एग्जाम होगा उसका एक्सटर्नल असेसमेंट में, और वाइवा जो होगा उसके लिए बाहर से कोई टीचर आएगा वो आपसे पूछेगा। तो उसके द्वारा जो बाहर से जो टीचर आता है और जो आप रिटर्न एग्जाम देते हैं उन दोनों को मिलाकर के जो आपको नंबर मिलते हैं वो एक्सटर्नल असेसमेंट के अंतर्गत वो नंबर आते हैं, ठीक है। तो जैसे यहाँ पर देख सकते हैं आपका अप्लाइड मैथमेटिक्स सेकंड की बात करते हैं, तो अप्लाइड मैथमेटिक्स सेकंड में आपको देखिए दोस्तों इसमें कोई प्रैक्टिकल एग्जाम नहीं होता है, केवल थ्योरी एग्जाम्स होता है, वो भी देख लीजिए पचास नंबर का होता है, ढाई घंटे का, ठीक। तो एक्सटर्नल असेसमेंट के द्वारा आपका पचास नंबर हुए और इंटरनल असेसमेंट के द्वारा बीस नंबर, तो टोटल जो स्कोरिंग दोस्तों होती है वो होती है आपकी हंड्रेड नंबर की, ठीक है। कितनी हंड्रेड नंबर की आपकी टोटल स्कोरिंग होती है, ठीक है, अप्लाइड मैथ मैथमेटिक्स सेकंड की। अब फिजिक्स, अप्लाइड फिजिक्स सेकंड की बात करते हैं दोस्तों, तो अप्लाइड फिजिक्स में प्रैक्टिकल वाइवा दोनों होते हैं, तो इंटरनल असेसमेंट के द्वारा तीस नंबर, पचास नंबर का रिटन एग्जाम होता है, ठीक है, रिटन थ्योरी एग्जाम होता है ढाई घंटे का, बीस नंबर वाइवा होता है बाहर से जो टीचर आएगा, तो इस टोटल सत्तर नंबर आपकी एक्सटर्नल असेसमेंट के द्वारा नंबर मिलते हैं, तो तीस और सत्तर ये दोनों मिलाकर के हंड्रेड नंबर की स्कोरिंग, यानी कि जो आपको सेकंड सेमेस्टर का जो आपको स्कोर कार्ड मिलेगा उसमें आपकी जो उसकी स्कोरिंग होगी फिजिक्स सेकंड की वो हंड्रेड नंबर की होगी, ठीक है। अब बात करते हैं basic of electrical and electronics engineering की। तो दोस्तों इसमें भी आपका पचास नंबर मिलते हैं इंटरनल असेसमेंट के द्वारा। ढाई घंटे का पेपर पचास नंबर का होगा, ठीक है, और पचास नंबर का ही वाइवा होता है, जो बाहर से टीचर आएगा वो भी पचास नंबर का वाइवा लेता है। तो टोटल आप देख सकते हैं कि सौ नंबर तो एक्सटर्नल असेसमेंट के द्वारा मिले और पचास नंबर इंटरनल असेसमेंट के द्वारा मिले। तो पचास और सौ मिलाकर के कितना हो गया दोस्तों, डेढ़ सौ नंबर हो गए। कितने नंबर हो गए, डेढ़ सौ। तो डेढ़ सौ जो आपको स्कोरिंग स्कोर कार्ड होगा उसमें दो डेढ़ सौ नंबरों का वेटेज किसका रहेगा, केवल basic of electrical and electronics engineering का। इसी तरीके से आप देख सकते हैं मल्टीमीडिया एंड एनिमेशन की बात करें तो दोस्तों इसमें से आपका पचास नंबर का होगा, एक पचास नंबर इंटरनल असेसमेंट के द्वारा मिलेंगे, पचास नंबर ढाई घंटे का पेपर होगा पचास नंबर का, और पचास नंबर ही एक्सटर्नल का जो वाइवा होता है, जो बाहर का टीचर लेने वाइवा है उसकी भी पचास नंबर, तो इसकी भी टोटल स्कोरिंग डेढ़ सौ नंबर की होती है total scoring. Concept of programming using C की बात करें तो दोस्तों इसमें भी पचास नंबर इंटरनल से मिल गया, ढाई घंटे का पेपर हो गया पचास नंबर का, पचास नंबर का वाइवा, तो टोटल मिलाकर के डेढ़ सौ नंबर हो गया। ऑफिस ऑटोमेशन टूल की बात करें दोस्तों, किसकी ऑफिस ऑटोमेशन टूल्स की बात करें तो दोस्तों इसका कोई रिटन एग्जाम नहीं होता है। यहाँ साफ साफ आप देख सकते हैं इसका कोई रिटन एग्जाम नहीं होता है, ठीक है। इसका केवल वाइवा होता है और टोटल जो इसकी स्कोरिंग होती है वो अस्सी नंबर की होती है। जो आपका स्कोर कार्ड मिलेगा उसका टोटल आपको कितने नंबर की होगी, टोटल आपकी अस्सी नंबर की होगी, साफ साफ यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है। ये तो अब इस तरीके से, और स्टूडेंट एस सी ए आपका तीस तीस नंबर का होता है, वो तो सबको पता ही होगा आपको, ठीक है। तो इस तरीके से आपको सारी सारी चीज़ें हैं। अब यहाँ पर नंबरों का वितरण किस प्रकार से रहता है तो वो भी मैं आपको बता दूँ। तो आप देख सकते हैं ये आपके ढाई दो सौ साठ नंबर, ये जिसे हम लोग बोल देते हैं सेशनल, या फिर इसे बोलते हैं इंटरनल असेसमेंट, तो ये आपको दो सौ साठ नंबर तो कॉलेज के थ्रू मिल जाते हैं। केवल आपको ढाई सौ नंबरों का पेपर देना होता है और दो सौ नंबर, दो सौ बीस नंबर का वाइवा होता है। तो ये टोटल तीनों मिलाकर के आपका सात सौ तीस नंबर बनते हैं। कितने, तो जो आपको टोटल जो आपका पूर्णांक है सेकंड सेमेस्टर का वो सात सौ तीस नंबर होगा, ठीक है। तो दोस्तों अब इसमें इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट कौन कौन से होते हैं दोस्तों वो मैं आपको बता दूं कि इसमें देखिए अप्लाइड फिजिक्स और अप्लाइड मैथमेटिक्स सेकंड, इन दोनों सब्जेक्टों की बात करें तो ये दोस्तों इसके आप शॉर्ट नोट्स तैयार कर लीजिएगा, फार्मूले इंपॉर्टेंट पॉइंट। इसमें बहुत ज़्यादा ऐसा नहीं है कि आपको डेरिवेशन बिल्कुल सॉल्व करने को बैठे हैं, ये नहीं, आपको जो फोकस करना है यहाँ पर आप देख लीजिए, ये आपको जो चार सब्जेक्ट दिखाई दे, दे रहे हैं मोस्टली तीन सब्जेक्ट, बाकी इस पर भी ऑफिस ऑटोमेशन टूल, इस पर भी आपको अच्छा खासा नॉलेज होना चाहिए, इतना नहीं लेकिन हाँ बेसिक में मीडियम वाला तो कम से कम होना ही चाहिए, ठीक है। तो अब बाकी की ये जो आपको तीन सब्जेक्ट हो गए, इन तीन सब्जेक्ट पे बहुत ही अच्छी कमांड बनानी, क्योंकि अगर अभी आप पढ़ेंगे तो फिर अगर आपका बेस अच्छा रहेगा तो फिर आगे ही बहुत अच्छे आपको फ़ायदा मिलेगा। अगर आप प्राइवेट और गवर्नमेंट किसी भी सेक्टर में जाना चाहते हो, दोनों पे ही आपको अच्छी कमांड, ये जो तीन सब्जेक्ट आपके टेक्निकल, इन पे बहुत ही अच्छी कमांड बनानी पड़ेगी। तो ये आपके तीन इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट हैं। नंबरों का वितरण किस प्रकार से होता है, किसका थ्योरी प्रैक्टिकल कितने नंबर का कित-, कितने घंटे पेपर होता है, सब कुछ मैंने बता दिया अपने, अपने तौर पर तो मैंने सारी चीज़ें कंफर्म कर दी हैं, ठीक है। जैसा कि अगर फिर भी आपको कोई डाउट हो तो प्लीज़ दोस्तों आप मुझे कमेंट्स में बता दें, ताकि मैं आपको सारी चीज़ें वो अगर कोई डाउट हो तो वो आपको सॉल्व कर सकूँ। दोस्तों आप मुझसे Instagram से भी जुड़ सकते हैं, उसकी मैंने जो आईडी है अपनी Instagram की आईडी मैंने डिस्क्रिप्शन पे दे दे रखी है, वहाँ से जुड़ करके अगर आपको कोई डाउट है, कोई ऐसी चीज़ है जिस पर आप पर्टिकुलर वीडियो चाहते हैं, फिर अगर वैसे भी, तो वहाँ मैं आपको भी डाउट सॉल्व कर देता हूँ, ठीक है। क्योंकि यहाँ पर इस चैनल पर आपको पॉलिटेक्निक से जुड़ी हर एक, चाहे वो जॉब अपडेट हो, सेमेस्टर एग्जाम प्रिपरेशन हो, एंट्रेंस एग्जाम हो, काउंसलिंग वगैरह हो, सारी सारी अपडेट इसी चैनल पर आपको मिलती रहती है। तो दोस्तों अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इस वीडियो को अपने सभी फ्रेंड्स वगैरह, अगर आपको कोई जूनियर्स है उसको सभी को शेयर करिए, ठीक है। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, थैंक यू दोस्तों।